आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Fingerprint Device ko Otg Cable se kaise connect करके आप अपने फ़ोन से चला सकते हैं। आप ये देख सकते हैं मंत्रा कंपनी की Fingerprint Device है हमारे पास, जिसको हम अपने Mobile फ़ोन से यूज करके आपको दिखाने वाले हैं कि आप लोग कैसे यूज कर सकते हैं। ये हमारा फ़ोन है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, प्ले स्टोर ओपन करना होगा। तो आप कोई भी फ़ोन रखते हैं यही प्रोसेस आपको फॉलो करना होगा। प्ले स्टोर पर जाना होगा और आपको mantra RD service search करना होगा, क्योंकि मंत्रा की हमारे पास Fingerprint Device है, इसको हमें इंस्टॉल करना होगा। ये मंत्रा का एप्लीकेशन है जो कि आरडी सर्विस के लिए यूज होता है। अगर आप मंत्रा की Fingerprint Device खरीदना चाहो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, तो आप उससे खरीद सकते हो। तो अभी आप देख सकते हैं ये मंत्रा की जो आरडी सर्विस एप्लीकेशन है वो डाउनलोड हो रही है। हमारे पास आप देख सकते हैं Fingerprint Device भी है, Mobile फ़ोन भी है और हम कनेक्ट करके Mobile से दिखाएंगे। अभी हमें क्या करना है, एक और एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। मैं बैक करता हूं और यहाँ पे आप देख सकते हैं मंत्रा मैनेजमेंट क्लाइंट नाम का एप्लीकेशन है, इसको भी इंस्टॉल पर क्लिक करते हैं और इंस्टॉल कर लेते हैं। या मंत्रा आरडी सर्विस को मैं ओपन करता हूं, आप ये देख सकते हैं दूसरा एप्लीकेशन भी डाउनलोड हो गया है, इसको भी मैं ओपन कर देता हूं। सेटिंग पे जाता हूं और परमिशन को अलाउ कर देता हूं। तो सेटिंग पे आपको क्लिक करना है, यहां पे परमिशन का ऑप्शन आपको दिखता है, आपको परमिशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सभी परमिशन को अलाउ करना है, कॉन्टैक्ट वाली को अलाउ करना है, लोकेशन वाली को अलाउ करना है, इन तीनों को अलाउ कर दीजिए। तो यहाँ पर लोकेशन अलाउ हो गई और सारी चीज़ें अलाउ कर दी। बैक करिए और Otg Cable को ऑन कर दीजिए, लेकिन आपको Otg Cable अपने mantra device में लगा के अपने फ़ोन में कनेक्ट करनी होगी। आप ये देख सकते हैं ये Otg Cable है, तो ये आप खरीदना चाहें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका भी बाय now link दे दूंगा। ये हमारी mantra device में कनेक्ट हो गई है, इसको हम फ़ोन में लगा देंगे। अभी आप देख सकते हैं हमने ये फ़ोन पे लगा दी। अब ओटीजी को ऑन कर देते हैं और जैसे ही हम ऑन करेंगे हमारी ये डिवाइस कनेक्ट होना शुरू हो जाएगी। अब हमें बैक करना है। अब यहाँ पे मंत्रा आरडी सर्विस को ये एप्लीकेशन को ओपन करना है। ये स्कैन करना ऑटोमेटिक शुरू कर देगा, आपकी डिवाइस को अपने आप स्कैन कर लेगा। आप ये देख सकते हैं ये स्कैन हो चुका है। अब ये सक्सेसफुली स्कैन हो गया है। अब आप किस कहीं पे भी फिंगरप्रिंट यूज कर सकते हो, जहाँ पे भी आप करना चाहो। अब कैसे करोगे वो मैं अब आपको बताता हूँ। मैं आपको डीजी पे में करके यूज बताता हूँ। तो डीजी पे मैं ओपन करता हूँ तो आप ये देख सकते हैं ये डीजी पे मैंने एप्लीकेशन यूज किया है, इसमें Fingerprint Device की ज़रूरत होती है। तो सबसे पहले हम अपनी सी एस सी I D यहाँ पे डालेंगे। तो आप इस डिवाइस को हर चीज़ के यूज में ले सकते हैं। आप किसी भी तरह की सर्विस देते हैं जहाँ पर फिंगर लगा के वेरीफाई होता है तो उसमें इसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपनी सी एस सी I D डाल रहा हूँ और सी एस सी I D डालने के बाद आपको नीचे प्रोसीड का ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा। और उसके बाद हमें ओटीपी आएगा अपने Mobile फ़ोन पर, मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, गेट ओटीपी पे क्लिक करता हूँ। हमारे Mobile पे ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पे दर्ज करना होगा और वेरीफाई करना होगा। तो चलिए फटाफट से ओटीपी हमारा आ चुका है, ये ओटीपी हम दर्ज कर देते हैं और वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करते हैं। अब स्कैन करते हैं, हमें यहाँ पे अपना अंगूठा लगाना होगा। जैसे ही मैं अंगूठा लगाऊंगा और ये तुरंत ये एक्टिव हो जाएगी, स्कैनिंग कर लेगी और तुरंत ये डीजी पे का अकाउंट हमारा ओपन हो जाएगा। तो इसी तरह से आप इस Fingerprint Device को हर जगह यूज कर सकते हैं, चाहे पेमेंट लेने के लिए, चाहे पेमेंट देने के लिए, चाहे बैलेंस इंक्वायरी के लिए, हर काम में आप इस्तेमाल कर सकती हैं। और हर जगह हर चीज़ में, चाहे आप किसी बैंकिंग सर्विस को यूज कर रहे हो, इंश्योरेंस सर्विस को कर रहे हो, डीजी पे को कर रहे हो, या दूसरी किसी भी सर्विस को यूज कर रहे हो जिसमें अंगूठा लगा के ही काम होता है, या आपका अंगूठा लगे या आपके कस्टमर का, तो आप ये मंत्रा का डिवाइस खरीद सकते हैं। बहुत ही अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है, कंप्यूटर से भी कनेक्ट हो जाता है, Mobile से भी कनेक्ट हो जाता है। और इसका बाई now link मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है। अगली वीडियो हमारी जो आने वाली है वो आने वाली है डीजी पे के ऊपर कि इस डीजी पे को कैसे यूज कर सकते हैं, कंप्लीट गाइड रहेगा, कैसे बैलेंस चेक कर सकते हैं कस्टमर्स का, उसके बारे में पूरी जानकारी रहेगी। तो उसके लिए आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन दबा देना, जिससे फ्यूचर में आने वाली वीडियो की अपडेट आप लोगों को मिल सकें। और आप कौन सी डिवाइस यूज करते हो कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिए। आज की वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।